Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. और आज हम आपको बताएंगे kurti की साइड में pocket lagana. तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले यहाँ पर जो है हम अपनी साइड की सिलाई जो होती है उसको stitch कर रहे हैं। तो देखिए यहाँ पर जो है, जो ये वेस्ट का साइज आया है, वहाँ से जहाँ पर आप वेस्ट के लिए निशान लगाते हैं वहाँ से जो है आपको सिलाई लगाना शुरू करना है। तो देखिए यहाँ पर देखिए ये हिप का साइज़ है हमारा, जहाँ पर हम हिप का निशान लगाते हैं वहाँ पर। तो दोस्तों अब हम आपको बताते हैं, ये हमने अपनी सिलाई कंप्लीट कर ली है। तो देखिए ये हमारी वेस्ट का साइज़ है और ये हमारी हिप का साइज़ है। हिप से डेढ़ इंच ऊपर हम एक निशान लगाएंगे और इससे जो है हम छः इंची पर दूसरा निशान लगाएंगे। छः इंची पर हमारा दूसरा निशान जो है वो वेस्ट के निशान के ऊपर आया है। तो अब हम यहाँ से जो है अपनी इस सिलाई को खोल लेंगे और हम इस तरीके से करेंगे। तो देखिए यहाँ पर हम जो है इस सिलाई को रोक देंगे और इस सिलाई को रोकने के बाद जो है हम अपना दूसरा निशान जो हमने लगाया था उसके ऊपर से सिलाई चलाना स्टार्ट करेंगे। तो देखिए इस वाले सिलाई से हम नीचे जो हमारा ये डेढ़ इंची का निशान लगाया है यहाँ तक हम अपनी सिलाई को कंप्लीट कर लेंगे। तो देखिए हमने यहाँ पर अपनी सिलाइयों को कंप्लीट कर लिया है। तो दोस्तों हमने यहाँ पर जो इसमें गलती से सिलाई लगा दी थी उस सिलाई को हम निकाल देंगे और इसको ओपन रखेंगे। तो अब हम आपको pocket की कटिंग करना बताते हैं। तो देखिए हम छः इंची पर मार्क करेंगे। छः इंच में हम एक इंच एक्स्ट्रा लेंगे, सेवन इंच पर हम मार्क करेंगे। तो देखिए सेवन इंच पर हमने यहाँ पर जो है मार्क कर लिया है। और अब हम यहाँ पर अपने हाफ, यहाँ पर जो है हम हाफ हार्ट की शेप ड्रॉ करेंगे। तो देखिए यहाँ पर जो है इस तरीके से हम हाफ हार्ट की शेप ड्रॉ कर लेंगे। ड्रॉ करने के बाद जो है अब हम इसकी कटिंग कर रहे हैं। तो दोस्तों इतने हम आपकी इतने हम इसकी कटिंग कर रहे हैं। आप हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही बेल आइकन भी प्रेस करें ताकि आने वाली लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे और हम आपके लिए इसी तरह की नए नए वीडियोस लेकर आते रहेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर जो है हमारी कटिंग हो चुकी है और अब हम अपनी ये हमारी कटिंग हो चुकी है। अब हम यहाँ से जो है आधा इंच पर निशान लगाएंगे और यहाँ से भी आधा इंच पर निशान लगाएंगे और जो हमने निशान लगाए हैं यहाँ पर अपने सिक्स इंचेस पर मार्क कर लेंगे। और हमने जो ये निशान लगाया है हाफ इंच पर, यहाँ से छोड़ते हुए हमें अपनी इस pocket की गोलाई में stitch करना है।
stitch अच्छे से करें और मार्जिन भी थोड़ा छोड़ें ताकि एक बूट की सिलाई का, और यहाँ पर मार्जिन छोड़ते हुए जो है आपको अच्छे से stitch कर लेना है। आप चाहें तो इसमें जो है डबल stitch भी लगा सकते हैं ताकि आपकी pocket सिक्योर रहे। तो देखिए ये हमारी सिलाई जो है कंप्लीट हो चुकी है और इसको कंप्लीट करने के बाद जो है दोस्तों यहाँ पर हमने अपनी pocket को दूसरी साइड से टर्न करेंगे और टर्न करने के बाद देखिए हमने आपको बताया था ना इस साइड को हमें ओपन रखना है। अब यहाँ पर जो है हम एक जो आपकी फिटिंग का निशान था उसके ऊपर ही जो है हम एक यहाँ पर जो ओपन साइड है इसमें एक निशान बनाएंगे। तो देखिए निशान हमने बना लिया है और अब अपनी pocket को इस तरीके से हम पलट लेंगे। तो देखिए पलटने के बाद जो है हम अपनी pocket का जो हमारे ऊपर वाला हिस्सा है ऊपर वाले हिस्से को हम इस निशान के ऊपर रखेंगे। थोड़ा सा आधा इंच ऊपर की साइड रखें, इसीलिए हमने आपको pocket का मेज़रमेंट जो बताया था वो सेवन इंचेस पर कट करने के लिए कहा था। तो देखिए ये हमने जो है यहाँ पर इसको अच्छे से पक्का करेंगे, आधा इंच ऊपर की साइड लेंगे और अब अपने उसी निशान के ऊपर जो निशान हमने बनाया था उसी निशान के ऊपर इसको रख कर जो है यहाँ पर हमें सिलाई लगा लेनी है और आधा इंच नीचे की साइड जो है हम एक्स्ट्रा लेंगे। तो देखिए इन निशान में निशानों के साथ इसको stitch कर लेंगे, ऊपर और नीचे दोनों की साइड जो है हम पक्का करेंगे। तो देखिए अब एक साइड से तो हमारा हो चुका है, दूसरी साइड भी हम इसको इस तरीके से पलट कर रखेंगे और चाहे तो आप निशान बना सकते हैं और चाहे तो आप उसी की हेल्प से दूसरी stitch भी कर सकते हैं। यहाँ पर भी जो है आधा आधा इंच जब हमने ऊपर नीचे एक्स्ट्रा लिया था ऐसे ही यहाँ पर एक्स्ट्रा लेते हुए इसको पक्का कर लेंगे और पक्का करने के साथ जो है यहाँ पर भी हम अपनी उसी मेज़रमेंट के हिसाब से चाहे तो आप निशान भी लगा सकते हैं। इस तरीके से जो है हम यहाँ पर जो है इसको सिलाई लगाएंगे और नीचे की साइड भी जो है यहाँ पर हम अच्छे से पक्का कर लेंगे। तो देखिए ये हमने यहाँ पर जो है पक्का कर लिया है और अब हम देखिए दूसरी साइड से पलट कर आपको दिखाते हैं कि हमारी pocket किस तरीके की आई है। तो देखिए हमारी pocket लगकर रेडी हो चुकी है और अब हम इसके ऊपर जो है एक सिलाई लगाते हैं। तो देखिए इस तरीके से हम pocket को खोल कर रखेंगे और यहाँ पर जो है आधा इंच के सिलाई लगाएंगे और उसके साथ जो है हम एक सीधी सिलाई लगाएंगे। यहाँ पर जो है हम पक्का कर लेंगे ताकि pocket में हाथ देने से जो है हमारी pocket निकले ना या हमारी सिलाई वगैरह निकले ना। तो देखिए यहाँ पर हाफ इंच के मार्जिन में हम इसको stitch कर लेंगे। इसी तरीके से इसको घुमाएंगे और अब अपनी सिलाई को भी जो है अच्छे से लगाते हुए इस तरीके से यहाँ पर भी पक्का कर लेंगे। तो देखिए ये हमारी pocket बनकर रेडी हो चुकी है। आप इसी तरीके से किसी भी अपनी श्रग में, kurti में या कहीं भी आप इस तरीके की pocket लगा सकते।